Cancer of larynx, जो, अ, कैंसर होता है Larynx का, उसकी इटियोलॉजी में क्या फैक्टर होते हैं? जैसे टोबैको यूज करने से होता है, अल्कोहल यूज करने से होता है, ये दोनों एक दूसरे के सिनर्जिस्टिक फैक्टर होते हैं, दोनों ही कार्सिनोजन का काम करते हैं। जो सिगरेट स्मोक है उसमें बेंजोपायरीन होता है, अदर हाइड्रोकार्बन होते हैं जो कि कार्सिनोजेनिक है मेन के लिए। अगर ये दोनों को जो कंबाइन यूज करता है अल्कोहल और स्मोकिंग को, तो ये 15 फोल्ड इंक्रीज कर देते हैं चांस ऑफ कैंसर को। इसके अलावा टोबैको, अल्कोहल, इसके अलावा प्रीवियस रेडिएशन का यदि एक्सपोजर है तो ये भी एक रिस्क फैक्टर है। उसके अलावा जेनेटिक फैक्टर, साथ ही साथ ऑक्यूपेशन एक्सपोजर, जैसे कि किसका एक्सपोजर, एस्बेस्टोस का, मस्टर्ड गैस का, या फिर अदर केमिकल, या फिर पेट्रोलियम प्रोडक्ट का, ये कार्सिनोजन का काम करते हैं और ये इटियोलॉजिकल फैक्टर है larynx कार्सिनोमा में। तो हम देखते हैं इसमें अलग-अलग, हमें पता है Larynx के तीन पार्ट होते हैं। कौन-कौन से पार्ट होते हैं? सबसे ऊपर वाला पार्ट क्या होता है? सुप्राग्लोटिक। फिर कौन सा पार्ट होता है? ग्लोटिक। फिर कौन सा पार्ट होता है? सबग्लोटिक। तो तीनों में हम देखेंगे ना, तो सबसे पहले जो अपने को डिटेक्ट होता है cancer of, cancer of larynx, वो ग्लोटिक में डिटेक्ट होता है। और मोस्ट कॉमन कौन से में पाया जाता है? ग्लोटिक रीजन में पाया जाता है। क्योंकि यहाँ क्या वोकल कॉर्ड होती है, तो वोकल कॉर्ड में सबसे पहले हॉर्सनेस होती है, इसीलिए हमें सबसे पहले पता लग जाता है। उसके अलावा सबसे लेट किस में पता लगेगा? सबसे लेट पता लगेगा सबग्लोटिक कार्सिनोमा में। तो हम सिम्टम देख लेते हैं कि जो सुप्राग्लोटिक कैंसर होता है वो कम पाया जाता है, और ये मेनली किसको इन्वॉल्व करता है? तो सुप्राग्लोटिक में रहता क्या है? अपनी एपिग्लोटिक फोल्ड, एपिग्लोटिस कार्टिलेज होती है, फॉल्स कॉर्ड पाई जाती है, फॉल्स वोकल कॉर्ड पाई जाती है, एरो एपिग्लोटिक फोल्ड पाए जाते हैं, तो इनका इन्वॉल्वमेंट होता है। क्या सिम्टम रहेंगे इसमें? इसमें सिम्टम रहेंगे जैसे कि होर्सनेस जो है वो लेट फीचर है। अच्छा, होर्सनेस किसका पहला फीचर है? तो हम बोलेंगे ग्लोटिक कैंसर में होर्सनेस सबसे पहले होगी। उसके अलावा यहाँ थ्रोट पेन मिलता है, डिस्फेजिया मिलती है और रिफर्ड पेन मिलता है ईयर में। तो हम याद रख रहे हैं यहाँ थ्रोट पेन होता है, साथ ही साथ रिफर्ड पेन मिलता है ईयर में, और नेक में जो लिम्फ नोड होती है वो इनलार्ज हो जाती है। अब हम देखते हैं glottic cancer. Glottic cancer mast majority, vast majority of case glottic cancer के ही होते हैं। और ये किस एरिया को इन्वॉल्व करता है? जो फ्री एज होती ना, upper surface of vocal cord, जो एंटीरियर और मिडिल थर्ड का जो एरिया होता है वो मोस्ट फ्रिक्वेंट इन्वॉल्व होता है। आगे ग्लोटिक कैंसर जो है वो आ, सबसे पहले अपने को डायग्नोस होता है, क्योंकि इसमें होर्सनेस एक अर्ली सिम्टम होता है उसके, इसीलिए ये जो ग्लोटिक कैंसर होता है वो अर्ली डिटेक्ट होता है। और इसमें हमें क्या मिल सकता है? इसमें वोकल कॉर्ड का एडिमा हो जाता है, इसलिए स्ट्राइडर मिलता है और लेरिंजियल ऑब्स्ट्रक्शन मिलता है। अब जब जो सबग्लोटिक कार्सिनोमा होता है वो लेट प्रेजेंट होता है, और इसकी अर्लीस्ट प्रेजेंटेशन क्या होती है? इसकी अर्लीस्ट प्रेजेंटेशन होती है स्ट्राइडर और लेरिंजियल ऑब्स्ट्रक्शन। क्यों? क्योंकि यहाँ की जगह सबसे पहले वो पूरा पैक कर देता है सबग्लोटिक रीजन को, फिर आ, हमें पता लगता है। तो ये लेरिंजियल ऑब्स्ट्रक्शन करता है, स्ट्राइडर करता है। होर्सनेस इसका लेट फीचर होता है, ये लेट आता है होर्सनेस का फीचर। अच्छा, होर्सनेस अगर मिलने लगी ना तो हम समझ जाएंगे कि सब ग्लोटिक जो कैंसर है वो फैल चुका है, उसकी ग्रोथ हो चुकी है। अब हम क्या कर लेते हैं, तीनों कैंसर की स्टेजिंग देख लेते हैं, टीएनएम स्टेजिंग। तो सबसे पहले अपन ऐसा करते हैं, जो सबसे मोस्ट कॉमन पाया जाता है उसकी स्टेजिंग देखते हैं, मतलब ग्लोटिक कैंसर की देखते हैं। तो टी वन ए का क्या मतलब होता है, हम पढ़ेंगे T one, T one, T N M staging में सबसे पहले हम टी पढ़ रहे हैं। टी वन ए का मतलब होता है ए मतलब एक वोकल कॉर्ड को इन्वॉल्व किया। टी वन बी मतलब इसने दो वोकल कॉर्ड को इन्वॉल्व किया। एक नियम याद रख लेते हैं हम कि टी वन का मतलब होता है कि वोकल कॉर्ड का इसमें मोटिलिटी नॉर्मल रहेगी। हम टी टू को याद रख लेंगे कि इसमें तो मोटिलिटी नॉर्मल थी लेकिन इसमें वोकल कॉर्ड की मोबिलिटी क्या हो जाएगी, इम्पेयर हो जाएगी। जबकि हम टी थ्री में याद कर लेते हैं कि वोकल कॉर्ड क्या हो चुकी होगी, फिक्स हो चुकी होगी, और क्योंकि कैंसर इन्वॉल्व कर लेता है इसको। टी फोर में भी क्या हुआ है, जब टी थ्री में वोकल कॉर्ड फिक्स है तो क्या टी फोर में वोकल कॉर्ड फिक्स नहीं होगी क्या? टी फोर में भी वोकल कॉर्ड फिक्स होती है। तो टी वन में वोकल कॉर्ड की नॉर्मल मोटिलिटी होती है, टी टू में वोकल कॉर्ड की मोटिलिटी इंपेयर हो जाती है, टी थ्री में वोकल कॉर्ड फिक्स हो जाती है, टी फोर में वोकल कॉर्ड फिक्स हो जाती है। टी वन ए का मतलब क्या होता है, एक वोकल कॉर्ड इन्वॉल्व है। टी वन बी का मतलब क्या है, दो वोकल कॉर्ड इन्वॉल्व है। टी टू का मतलब क्या होता है, टी टू का मतलब होता है जैसे अपना ये क्या था, ग्लोटिक रीजन है, तो वो फैल चुका है। कहाँ फैल चुका है, या तो ऊपर चला गया मतलब सुप्राग्लोटिक में, या फिर नीचे चला गया मतलब सबग्लोटिक में। तो इसमें इन्वॉल्व कर लिया है सुप्राग्लोटिक को या फिर सबग्लोटिक को। आगे टी थ्री का मतलब है तीन पी। टी थ्री में हमें याद रखना है थ्री पी। थ्री पी का मतलब होता है ये इन्वॉल्व कर चुका है किसको, प्री एपिग्लोटिक एरिया को, पैरा एपिग्लोटिक एरिया को और पोस्ट क्रिकोइड एरिया को। तीन पी क्या है, pre epiglottic, para epiglottic, post cricoid area, इसको इसने इन्वॉल्व कर लिया है। आगे जाएगा टी फोर ए और T four B. T four A याद रखना बहुत आसान है, कैसा कि जैसे हम देखते हैं कि ये अपना larynx है, सही है, ये larynx है। larynx के आगे क्या थायराइड हो सकती है? हाँ थायराइड हो सकती है, तो थायराइड को इन्वॉल्व कर दिया। ऊपर नीचे क्या ट्रेकिया होता है, तो ट्रेकिया को इन्वॉल्व कर लिया। ऊपर क्या होगा, टंग होगी, तो टंग को इन्वॉल्व कर दिया। साइड में क्या हो सकता है, साइड में हो सकता है अपना जो शुरू में क्या होगा, सबसे ऊपर की तरफ अपना क्या है टंग, नीचे की तरफ क्या है ट्रेकिया, और आगे क्या हैगा अपना, आगे अपना क्या हैगा थायराइड है, पीछे क्या है अपना इसोफेगस, पीछे इसोफेगस का पाइप पीछे ही रहता है। तो इन चारों को इन्वॉल्व किया तो टी फोर ए। आगे देखें अपन टी फोर बी क्या है। टी फोर बी का मतलब हैगा, याद ही रख लें, टी फोर बी में तीन एरिया इन्वॉल्व होते हैं। पहला एरिया होता है प्रीवर्टेब्रल स्पेस, दूसरा होता है कैरोटिड आर्टरी और तीसरा होता है मीडिया स्टर्नम के स्ट्रक्चर। तो ये इन्वेड करता है मीडिया स्टर्नल स्ट्रक्चर को। तो टी वन में हमने ऊपर याद रख लिया था टंग, नीचे याद रख लिया था ट्रेकिया, आगे याद रख लिया था थायराइड, पीछे याद रख लिया था इसोफेगस। टी फोर बी में हमने याद रखा था क्या प्रीवर्टेब्रल स्पेस, कैरोटिड आर्टरी और मीडियास्टर्नल के स्ट्रक्चर। हमने इसे टाइम क्यों दिया? क्योंकि सबकी स्टेजिंग सेम है लगभग। जैसे अभी अपन ने ग्लोटिक की जो स्टेजिंग पढ़ी थी वो ही स्टेजिंग अपने को क्या मिलेगी, सब ग्लोटिक, सुप्राग्लोटिक में भी और सब ग्लोटिक में भी। तो ऐसा करते हैं सुप्राग्लोटिक पढ़ लेते हैं। तो सुप्राग्लोटिक में जो टी वन है, टी वन में क्या होता है कि जो सुप्राग्लोटिक में अलग अलग सबसाइट होती है, तो एनी वन सबसाइट को यदि इन्वॉल्व करता है तो टी वन है। टी टू का मतलब होता है एक से अधिक सबसाइट को इन्वॉल्व करता है तो टी टू है। अच्छा, सबसाइट का मतलब क्या है तो ये अपन समझ जाते हैं। देखना सुप्राग्लोटिक की सबसाइट क्या होती है। सुप्राग्लोटिक की सबसाइट हो सकती है, सुप्राग्लोटिक रीजन में क्या एपिग्लोटिस होता है? हाँ, एपिग्लोटिक आता है। तो एपिग्लोटिक्स जो है ना, उसे हायोड जो बोन होती है उसने दो पार्ट में डिवाइड कर दिया, एक है सुप्रा हायोड एपिग्लोटिस, एक है इंफ्रा हायोड एपिग्लोटिस। तो एपिग्लोटिस कंप्लीट हो गए अपने। उसके अलावा क्या एरो एपिग्लोटिक फील्ड पाया जाता है? पाया जाता है। उसके अलावा क्या पाई जाती है? वहाँ एरिक्नोइड कार्टिलेज पाई जाती है और, और क्या पाई जाती है? फॉल्स वोकल कॉर्ड पाई जाती है। तो ये चारों रीजन को अपन क्या बोलते हैं? सब साइड बोलते हैं। तो इनमें से किसी भी एक साइड का इन्वॉल्वमेंट हो गया ना तो उसे बोलते हैं टी वन। टी टू का मतलब क्या होगा? एक से अधिक सब साइड का इन्वॉल्वमेंट हो गया तो, यानी एक से अधिक का इन्वॉल्व हो गया तो। अब टी थ्री क्या बोलना है? टी थ्री का मतलब होता है three P. T three P का मतलब बता दो क्या आएगा? थ्री पी का मतलब क्या आ जाएगा? प्री एपिग्लोटिक, पेरा एपिग्लोटिक या फिर पोस्ट क्रिकोइड एरिया। उसके अलावा जाएगा टी फोर ए। ए अपन क्या बोला था? अपन ने वो ही बोला था, टी फोर ए में वो ही बोल दो। क्या larynx के आगे क्या जाएगा? larynx के आगे आ जाएगा अपना थायराइड, larynx के ऊपर क्या जाएगी? टंग, larynx के नीचे क्या जाएगी? अपनी ट्रेकिया, larynx के पीछे क्या जाएगी? एसोफेगस। और ये larynx के आगे क्या थे? थायराइड। इनका इन्वॉल्व किया तो T four A. T four B बताने की जरूरत नहीं है, अपन बोल चुके हैं क्या प्रीवर्टेब्रल स्पेस, कैरोटिड आर्टरी या मीडियास्टर्नल स्ट्रक्चर। तो ये बिल्कुल सेम हो गए। अब अपन पढ़ते हैं सबग्लोटिक कार्सिनोमा की स्टेजिंग। तो टी वन का मतलब क्या होता है? ये केवल सबग्लोटिस में है तो टी वन यदि ये इन्वॉल्व कर लिया, जैसे अपन ने बोला था ना सबग्लोटिक एरिया, ये सबग्लोटिक है, इसमें यदि ये ऊपर पहुंच गया, मतलब यदि ये वोकल कॉर्ड को इन्वॉल्व कर दिया है तो ये हो जाएगा टी टू। तो सबग्लोटिक में ही होना टी वन, सब वोकल कॉर्ड को इन्वॉल्व करना T two. T three, T three का मतलब होता है कि इसमें ट्यूमर लिमिटेड होता है larynx में, और हम जानते हैं कि इसमें वोकल कॉर्ड फिक्स हो जाती थी, टू पर टी टू में इम्पेयर मोटिलिटी होती है वोकल कॉर्ड की, और इसमें क्या होती थी? नॉर्मल मोटिलिटी होती है। टी फोर ए बताने की जरूरत नहीं है, वही बात बोलना है अपने को। आगे है तो थायराइड, ऊपर है तो टंग, नीचे है तो ट्रेकिया और पीछे है तो इसोफेगस। उसके अलावा टी फोर भी हम कर चुके हैं। कौन सी space? Prevertebral space, carotid artery, mediastinal structure. ये हमने किसकी स्टेजिंग पढ़ ली है? टी वाली पढ़ ली। एन में क्या होता है? Lymph node. Lymph N X का मतलब होता है एन एक्स का क्या मतलब होता है? एन एक्स का मतलब होता है कि रीजनल लिम्फ नोड को हम असेस नहीं कर सकते हैं कार्सिनोमा को। एन जीरो का मतलब होता है नो लिम्फ नोड मेटास्टेसिस। उसके अलावा क्या जाएगा, एन वन का मतलब होता है सिंगल इप्सिलेटरल लिम्फ नोड जो कि तीन सेंटीमीटर या उससे छोटी है। तो एन वन का मतलब क्या होता है, मात्र एक लिम्फ नोड का इन्वॉल्वमेंट है और उसी साइड की लिम्फ नोड का इन्वॉल्वमेंट है जिस तरफ कार्सिनोमा है, और ये लिम्फ नोड तीन सेंटीमीटर से छोटी होगी या फिर तीन सेंटीमीटर के इक्वल होगी। तो अब एन टू ए का मतलब क्या होता है, बिल्कुल वो ही है, सिंगल रहेगी, इप्सिलेटरल लिम्फ नोड रहेगी, लेकिन यहाँ मोर देन थ्री सेंटीमीटर रहेगा, लेकिन लेस देन सिक्स सेंटीमीटर। आगे एन टू बी क्या होगा, उसमें साइज वही है क्या कि इसमें तीन सेंटीमीटर से बड़ी और छः सेंटीमीटर से छोटी, लेकिन इसमें मल्टीपल है, सिंगल थी यहाँ इप्सिलेटरल, यहाँ मल्टीपल इप्सिलेटरल। एन टू सी का मतलब होता है बायलेटरल है या बायलेटरल लिम्फ नोड का इन्वॉल्वमेंट है जो कि तीन से छः सेंटीमीटर के बीच होगा। एन ए का मतलब होता है मोर देन सिक्स सेंटीमीटर की कोई भी लिम्फ नोड मिल गई तो वो एन एन ए है। उसके अलावा एम स्टेजिंग कर लें, एम जीरो का मतलब होता है no distant metastasis, M A one का मतलब होता है डिस्टेंट मेटास्टेसिस। उसके अलावा हम इसकी ग्रेडिंग देते हैं, grade one, grade two, three, grade three. Grade one मतलब वेल डिफरेंशिएटेड, ग्रेड टू मतलब मॉडरेटली डिफरेंशिएटेड, ग्रेड थ्री मतलब पुअरली डिफरेंशिएटेड। आगे हम देख लेते हैं इसके डायग्नोसिस किससे बनाते हैं अपन, हिस्ट्री लेते हैं इसमें और साथ ही साथ हिस्ट्री, तो डायग्नोसिस हम हिस्ट्री से बना लेते हैं, मतलब सिम्टोमेटोलॉजी देखेंगे। आगे हम इनडायरेक्ट लेरिंगोस्कोपी का यूज़ करते हैं। उसके अलावा क्या करते हैं अपन, इनडायरेक्ट लेरिंगोस्कोपी यूज़ कर सकते हैं, फ्लेक्सिबल फाइब्रोटिक लेरिंगोस्कोपी यूज़ कर सकते हैं, rigid laryngoscopy, video laryngoscopy, radio radiography कर सकते हैं, जैसे एक्सरे चेस्ट का, अपन सीटी स्कैन करेंगे, एमआरआई करेंगे। उसके अलावा डायरेक्ट लेरिंगोस्कोपी की जाती है, माइक्रो लेरिंगोस्कोपी और सुप्रावाइटल स्टेनिंग या बायोप्सी की जाती है। अब इसके ट्रीटमेंट के लिए क्या दिया जाता है, याद ही रख लें, यदि टी वन ए है तो उसके लिए हम laser C O two laser extraction करते हैं। टी वन ए टी और टी टू, टी वन और टी टू के लिए क्या दिया जाता है, रेडियोथेरेपी दी जाता है। तो हम डायरेक्ट देख लेते हैं इसमें देते क्या है, रेडियोथेरेपी करते हैं, सर्जरी करते हैं। उसके अलावा कंबाइंड थेरेपी यूज कर सकते हैं अपन, सर्जरी और रेडियोथेरेपी। उसके अलावा सी ओ टू लेजर कहाँ यूज करते हैं अपन, टी वन ए में। तो ये हमने क्या देखा, ये इसको भी देख लेते हैं अपन। टी थ्री में अपन क्या करते हैं, रेडियोथेरेपी करते हैं और सर्जरी करते हैं साथ में, और टी फोर में हम सर्जरी और रेडियोथेरेपी दोनों साथ में करते हैं। टी थ्री में वही करते हैं, टी फोर में वही करते हैं, टी फोर बी में पेलिएटिव थेरेपी देते हैं। तो ये हमने कंप्लीट देखा लेरिंजियल कैंसर का ट्रीटमेंट और लेरिंजियल कैंसर। Thank you.